हेलो, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी को माँ सरस्वती के अवतरण दिवस तथा basant panchami की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। मौसम की नजाकत है, हसरतों ने पुकारा है। मौसम की नजाकत है, हसरतों ने पुकारा है। कैसे कह दें कितना याद करते हैं, कैसे कह दें कितना याद करते हैं, यह संदेश उसी का एक इशारा है। दरअसल आज basant panchami है, माँ सरस्वती का अवतरण दिवस है। आज माँ सरस्वती ने अवतार लिया था, अवतरण हुआ था माँ सरस्वती जी का। और इस उपलक्ष्य में आज basant panchami के दिन, जिस दिन से बसंत ऋतु स्टार्ट होती है, उस दिन माँ सरस्वती के लिए पूजा आराधना करते हैं हम लोग। धार्मिक मान्यता यह है कि माँ सरस्वती की पूजा, इस दिन माँ सरस्वती की पूजा और आराधना करने से रोग, शोक, चिंता इत्यादि से मुक्त होते हैं। लेकिन सिर्फ इस दिन नहीं, मेरा तो मानना यह है कि सिर्फ इस दिन नहीं, किसी दिन भी अगर आप माँ सरस्वती की पूजा आराधना करते हैं तो आप रोग, शोक इत्यादि से मुक्त हो जाएंगे। लेकिन इस दिन जरूर करें, इससे मन का संचित विकार दूर हो जाता है तथा माँ सरस्वती की कृपा दृष्टि आप पर बनी रहती है, जिससे मस्तिष्क में एक मस्तिष्क में एक पॉजिटिव एनर्जी का संचय होता है और पॉजिटिव एनर्जी वह आपको पॉजिटिव डायरेक्शन में ही लेकर जाती है, जिससे सतत अध्ययन करने के लिए, सतत अध्ययन करने तथा समाज में एक निश्चित दिशा, एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जाने के लिए काफ़ी सहायता मिलती है और माँ सरस्वती की आ, का आशीर्वाद बना रहता है। माँ सरस्वती को विद्या, संगीत तथा कला की देवी माना जाता है। अतः विद्या, संगीत तथा कला से संबंधित लोगों को इसलिए, इसके लिए अवश्य पूजा, माँ सरस्वती की आराधना अवश्य करनी चाहिए। हालांकि न केवल कला, संगीत और विद्या के क्षेत्र में, बल्कि किसी भी क्षेत्र में जो लोग कार्यरत हैं उनको एक पॉजिटिव एनर्जी दे देने के लिए, एक पॉजिटिव डायरेक्शन देने के लिए माँ सरस्वती की आराधना काफ़ी अनिवार्य हो जाती है। माँ सरस्वती को वेदों की जननी माना जाता है और इसीलिए वेदों के इस और इसीलिए वेदों के मंत्रों का उच्चारण को सरस्वती वंदना कहते हैं। तो सरस्वती वंदना करना भी एक पॉजिटिव एनर्जी में, एक पॉजिटिव डायरेक्शन में लेकर जाने के लिए अनिवार्य होता है। इससे मनुष्य की वाणी, बुद्धि और विद्या की शक्तियों में विस्तार होता है। माना जाता है कि सुबह भोर में जब सब कुछ माहौल शांत होता है, जब सब वातावरण शांत होता है, उस समय माँ सरस्वती की आराधना करने से आपकी इच्छाएं, आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होती है, क्योंकि उस समय माँ सरस्वती आपके जुबान पर विराजमान होती है। जबकि मेरा मानना तो यह है कि माँ सरस्वती जुबान पर, आपकी जुबान पर हमेशा विराजमान होती है। अच्छा हमेशा बोलें, ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन, हर दिन हर रोज अच्छा बोलें, अच्छा सोचें और अच्छा डायरेक्शन में जाएं। अच्छी एनर्जी आपके अपने अंदर फील करें, जिससे अच्छे डायरेक्शन में अच्छे कार्य करने, करने के लिए आपको इन, पॉजिटिव एनर्जी मिल पाए। माँ सरस्वती का ही अन्य नाम है भारती, सरस्वती, शारदा, हंसवाहिनी इत्यादि सब नाम माँ सरस्वती के ही है। माँ सरस्वती के जो गले में स्फटिक की माला होती है, उस स्फटिक की माला एकाग्रता और ध्यान का प्रतीक है। और सबसे अंतिम और महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि माँ सरस्वती किस चीज़ की प्रतीक है, क्योंकि हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में कोई भी देवता, कोई भी देवता देवी एक प्रतीक होता है। वो किस चीज़ का प्रतीक होता है? तो माँ सरस्वती जो है ज्ञान और चेतना का प्रतीक है। माँ सरस्वती की आराधना करने से ज्ञान और चेतना विकसित होती है। तो आप सच्चे दिल से, सच्ची दृष्टि से माँ सरस्वती की आराधना करें। तू स्वर की दाता है, तू ही वर्णों की ज्ञाता है। तू स्वर की दाता है, तू ही वर्णों की ज्ञाता है। तुझ में ही नवाते हैं हम शीश, हे शारदा मैया दे अपना आशीष। और एक बार फिर आप सभी को माँ सरस्वती के अवतरण दिवस तथा basant panchami की बहुत बहुत हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं।